उसी परकार से बहुत बिद्यार्थी हो कि दिमाग में घूश गया है कि गर्मी है, गर्मी के बाद पढ़ेंगे अभी बहुत बिद्यार्थी नए पढ़ रहा है हम आपको बोल रहे हैं समझे तो गर्मी, सरदी, ठंधा, परसात आते रहेगा, जाते रहेगा आप अपना काम करते रहिए मतलब आप अपना पढ़ते रहिए कुछ ऐसा अच्छा कुछ है कुछ है ठीगा देखिए आपकी सोच ही आपको महान बनाता है ठीगा आप जैसा सोचेंगे वैसा बन जाएंगे जैसे देखिए बित्व जासर के दिमाग में घूस गया है कि क्लासरूम में कर्मी है ठीक क्लासरूम में कर्मी है अब उनके दिमाग में घूस गया है कि ना पुरा क्लासरूम ऐसी होना चाहिए तब हैं हम क्लास लिंगने तो क्लास नहीं लेगे समझे उसी परकार से बिट्टु जासर के दिमाग में इस बात भूस गया है उसी परकार से बहुत बिद्यार्थियों के दिमाग में भूस गया है कि गर्मी है गर्मी के बाद पढ़ेंगे अभी बहुत बिद्यार्थी नहीं पढ़ रहा है हम आपको बोल रहे हैं समझे, तो गरमी, सरदी, ठंढा पर 6 आते रहेगा, जाते रहेगा, आप अपना काम करते रहे, मतलब आप अपना पढ़ते रहे, समझ गा है, तो इस भरम में मत रहे, बहुत है अड़े, लेते हैं आप उन्ट में हो जाता है संजये और कोई खास बात नहीं और देखे बात क्या है बताते हैं हम आपको कि हम भी काम कर रहे जो कर रहे हैं तो रहिए हम लोग कभी आज तक प्रीक नहीं लिए कभी नई हम इसा परहाते रहे हैं लेकिन ऐसा लगता है कि नई ब्रेक मिलना चाहिए देखे एक ही काम करते करते जो है ना कभी-कभी आतमी निरास हो जाता है समझे और फिर जैसे एक सब्ता के लिए ब्रेक ले लिया कहीं जुट्टी पे चले गए घुमने उमने के लिए समझे तो फिर से अब आईए अब उब लें कि रातो रात एसी लगा देजे क्लासरूम में तो आप ही बताईए रातो रात पूरे क्लासरूम में ऐसी लगाना पॉसिबल है कितनों पईसा आपके पास तो आप नहीं लगा सकते हैं ठीक है नहीं लग सकता है नहीं लग सकता समझे तो आप काम होगा ऐसा थुड़े है कि छोटा एग वो रूम है हजार के 5000 वफिसटी वड़क क्लासलूम है इसमें तो कम से कम एक सता का टाइम लगे अब उनके दिमांग में गुषगया तपना लेंगे नहीं लगेगा तो नहीं लेंगे समझे। तो चलिए आज एए अब मेरा कलास तो होते रहेगा एसी रहे डीसी रहे बीसी रहे कोई दिक्कत ना समझे गर्मी रहे ठंडा रहे बर्दसात रहे चलिए